प्रे छात्रों छात्रा हो, मुझे आशा है कि आप अपनी तायारियों में जुटे होगे और CBSC बोर्ड लगातार आपके साथ बना वा है आपको जो जो अपकी समस्यां हैं, परिशानिये हैं उनका निदान करने की लगातार कोशिश भी कर रहा है अभी लगातार मेरे पास जो सुचनाई आ रही थी और आपसे जो लगातार संबाद भी मेरा हो रहा है तो आपके सामने पहली समस्या तो ये थी कि उनी स्कूलों में जाकर के वहाँ परिक्षा देने पड़ेगी बहुत दूर हैं तो ये दूसी जगह जो सेंटर होते थे उन दूसी जगह सेंटर होने के को भी निस्तारित करके पहला निरने सीवियस से बोर्डे ये कहा था कि वो आप अपने ही स्कूल में अब आपका सेंटर होगा तो ये काफी कुछ सौलित आपको मिली होगी कि अब आपको दूसी जगह दूसे केंद्रों पर परिक्षा देने के लिए नहीं जाना पड़ेगा जो इंटर और हाइज स्कूल की बच्ची वी परिक्षाई हैं लेकिन अभी जो जैसे कि जो चात्रवासों में चात्र रह रहे थे वो नहोंने अपने चात्रवासों को खाले करके सबी लोग अपने अपने घरों में चले गए हैं अपने प्रदेशों में चले गए हैं उदारने के लिए नेनी ताल से पीछे की दुनों में केरल लोग गए इदर से तामिल नाडू गए तो तामिल नाडू से पंजाब आये तो एक जगह से दूसी जगह हज़ारों किलोमेटर की दूरी करके और बच्चे अपने अपने घरों में पहुंचे हैं अब दूसी पड़ेगा अपने इसकूल में भले ही इसकूल में आपका अपना केंदर हो गया लेकिन आप तो अपने घर पर हैं और अभी चाहे वो केबी का हो चाहे वो नबोदय नबोदय इसकूल के वी लगवग तीन हजार चात्रों को बहुत सुरक्षित इस बीच हम घर तक इसकूल को सुचना देनी पड़ेगी कि वो उस जनपत में है और उसको उसी जनपत में परिक्षा देने की अनुमती दीजाए तो आप अपना जल्दी से जल्दी आप जिस जनपत में हैं अपने इसकूल को बताईए और बताईए कि आप वहीं पर परिक्षा देने वाले है देना चाहते हैं तो सीबेसी बोर्ड ये कोशिश कर रहा है कि हर हालत में आपकी सुवधा के अनुसार उसी जन्पद में आपको परिक्षा देने के अनुमती होगी जून के पर्थम सब्ता में आपको अपने स्कूलों से लगातार सम्मद करना पड़ेगा ताकि जून के पर्थम सब्ता में आपको ये पता चल जाएगा कि कौन से आपके जन्पद के कौन से अस्थान पर आपको परिक्षा देनी है तो अब आप बहुत चिंतित मत रहें, यह भी बहुत अच्छा नर्णे आपके पक्ष में हो गया, आप निशिंत हो करके पड़ाई करिया, मैं अभी भाकों से भी कहना चाहता हूं कि उनको काफी मानसिक दबाव रहा होगा, चिंतित रहें होंगे, जब परिक्षाएं होंगी तो बच्चों को सेक्ड़ों, किलोमेटर हजारों, किलोमेटर दूर किस तरीके से वो जाएगा और फिर कैसे करके परिक्षाँ को देगा, तो आपकी भी यह चिंता कम हुई है, अब आप पूरी तनमेता के साथ, चात्री के साथ जूटे होंगे, मुझे आशा है, मेरे चात तरीके से प्रियोग में लाई हैं, आप अच्छे तरीके से उसका अपने उप्योग किया, बहुत अच्छी तरीके से आपने सब लोगों के साथ, हासी खुशी के माहौल में, मस्ती के माहौल में अपनी पढ़ाय भी शुरूह की, और अपने को सुरक्षित भी रखा है और मैं फिर आपको शुब कामना दे रहा हूं कि जो अगला एक बाद एक एक बाद एक एक बाद एक जो आपकी पक्ष में ये लड़ने हो रहे हैं ये आप उनसे खुश तो हो गई लेकिन उन लड़नों को अपने और अच्छी योगता बढ़ाने की दिसा में आप और मेहनत कर र कि इंगी धुश क beneficiaries कामने टाओ कि ऑपकी तानी हैं ये